दिल्ली के कर्यप्पा परेड ग्राउंड पर प्रधान मंतरी ननेन मोदी एन्सीसी द्वारा आईजित कारिक्रम में शामिल होने पहुचे मोदी ने एन्सीसी कैडेट्स को संबोधित किया और कश्मीर का जिक्र करते हुए कहा कि घाटी में आतंगवादियों ने निर्दोश लोगों को मारा पीम मोदी ने पाकिस्तान पर भी हमला बोला उन्होंने कहा पडोसी देश भारत से प्रॉक्स वार लड़ रहा है आजादी के बाद से ही कश्मीर में समस्या बनी हुई है ततकाली इन सरकारों को घेरते हुए पीम ने कहा कि अगर अनुचे 370 आज था तो उसे हटाय क्यों नहीं गया पडोसी देश को हराने में दस दिन भी नहीं लगेंगे क्या कश्मीर को ऐसे ही चलने देते जैसे वो चल रहा था ताथियों जम्मु कश्मीर में आर्टिकल 370 ये कहकर लागू हुआ था कि अस्थाई है सम्विधान में भी यही लिखा गया कि अस्थाई है लेकिन दसकों भीद गए सम्विधान में जो अस्थाई था उसे हटाने की हिम्मत किसी नहीं दिखाई थी वजवहीती सोच वहीती अपना ही अपने राजदीतिक दल का ही अपना वोट में क्या हम अपने देश के नवजवानों को ऐसा भारत देते जिसमें कश्मीर में आतंगवाद पनमता रहता है जिसमें दिर्दोस्त लोग मारे जाते रहते जिसमें तरंगवाद का पान होता रहता और सरकार तमासा भेखती रहती है जी नहीं कश्मीर भारत की मुकट मनी है कश्मीर और वहां के लोगों को बसकों पुरानी समस्याओं से निकालना हमारा दाई तो था और हमने यह करके दिखाया पीम मोदी ने इस दौरान कहा कि ठके हुए लोग युवा सोच नहीं रख सकते हैं उन्होंने कहा कि युवाँ पढ़ेंगे भी और देश के लिए कुछ करेंगे भी हाला कि उन्होंने ये भी कहा कि कुछ लोग समस्या में सुधार नहीं होने देना चाहते हैं काम को टालने वाले लोगों के लिए कभी कल नहीं आता है आपको सभी जगां ऐसी सोच वाले लोग बिलेगे कब तक हम पुरानी कमजोरियों को पकड़ कर बैठे रहेंगे उन्होंने देश के युवाओं का दिकर करते हुए कहा कि आज का युवा देश बदलना चाहता है केंद्रिय ग्रह मंत्री हमेशे आखके अदेक्षिता में मद्द छेत्री परिशत की 22 वी बैठक नवाराइपुर में हुई 36 गड़ के मुख्यमंत्री और मद्द छेत्री परिशत के उपाद्यक्ष भुपेश बगेल उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाद उत्राखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंदर सिंग रावत और मद्द प्रदेश के मुख्यमंत्री कमल नाथ सहित चार चार घंटों तक अंतराजिय मुद्दों पर चर्चा हुई बैठक में 36 गड़ सहित उत्रप्रदेश उत्रखन और मद्रप्रदेश के दो दो मंत्री मुख्य सचिव और वरिष्ट विभागी अधिकारी शामिल हुए बैठक में अंतराजिय 30 बंदुओं को एजेंटे में शा साब से बात की 36 गड़ के मुख्यमंत्री भूपेश बगेल ने इसमें आदिवासी छेत्रों के विकास के लिए सड़क और मोबाइल केनेक्टिविटी का प्रस्ताव भी सौपा मद्ध छेतरी परिशत का गठन केंदर सरकार और परिशत में शामिल राजियों के समनवे से इन राजियों में संतुलित सामाजिक आर्थिक विकास के साथ अंतर राज्ये समस्याओं को हल करने के उड़ेश से एक उच इस तरिये सलहकार मंच के रूप में किया गया मद्ध प्रदेश के मुखमंतरी कमलनाथ ने मीडिया से बातचीत करते हुए दोटू कहा कि सरकार जिस कौर्परेटिव फेडरलिज्म की बात करती है कौर्परेटिव फेडरलिज्म के बारे में देश चल नहीं सकता देश की सबसे बड़ी आवशकता है कि केंदर और राज के बीच टकराव का कारण बड़ते हैं इससे देश को ना केवल हानी होती है बलकि इससे देश ठीक धंग से चल नहीं सकता काउंसर के मीटिंग बहुत समय बात हो रही है और जो करती है यह कोकर देश चल सकता उसकी बहुत बड़े आवशकता है कि केंद और राज में समय बढ़ा है बहुत सारे ऐसे मुद्धे हैं जो टक्राफ के मुद्धे हैं और टक्राफ से अपने देश को केवल हानी नहीं होती पर अपना देश चल नहीं सकता सिवनी के कुरई थाना छेदर के मोगाओं में नागपुर जा रही विजियन ट्रैवलर्स की बस आगे चल रहे एक ट्रक में जागुसी हाथसे में बस ट्रैवर की मौके पर ही मौत हो गए जबकि बस में सवार 25 यात्री खायल हो गए यात्रियों को इलाज के लिए जिलास पताल में भरती कराए गया कुरई थाना प्रभारी जी एस ओएके ने बताया कि नैशनल हाईवे करमांग साथ से विजियन ट्रैवलर्स की यात्री बस जा रही थी इसी दोरान तमिलनाडू से नाकपुर्द जा रहे ट्रक को ड्रैवर किनारे खड़ा कर रखा था ट्रक के इंडिकेटर बंध होने के कारण बस ड्रैवर धोका खा गया और तेज रफ्तार यात्री बस ट्रक के पीछले हिस्से में जटक रही है घायनों को एंबुलेंस की मदद से जिलास पताल में भड़ती कराए गया है मामले की जाच की जा रही है हमारा देश इतनी तरक की कर रहा है नई नई टेकनलोजी इजात कर रहा है हम चांद तक बहुच चुके हैं मगर देश का दुरभा के है कि कई ऐसे राज्ज हैं कई ऐसे गाउ हैं जहां अबी तक सडके ही नहीं है ये बेहग हैरान करने वाली बात है जहां हम बंगल और चान तक बहुच चुके हैं बहाँ जाने का रास्ता खोच चुके हैं वहीं दूसरी और मध्ध देश में आज भी चुरहट विधान सभा का एक ऐसा गाउं है जहां हमारे देश के भविश्य को इस्कूल जाने के लिए सड़क का इंतजार है सीधी भी गजब है इस जिले से मुख्यमंत्री राजपाल मंत्री सहित कई मुख्यपदों पर लोग पहुचे लेकिन जिले में आज भी चुरहट विधान सभाद छेतर के गाउं चोर गड़ी मेरा टोला में आज तक सड़क नहीं बन पाई है वहां के इस्कूली बच्चे मुख्यमंत्री कमलनाथ से सड़क बनवाने की गुहार लगा रहे हैं लोगों का कहना है सरकार से अभी तक हम परिशानियां झेल कर नाराज थे मगर अब तो स्कूल के बच्चों को भी भरोसा नहीं रहा इन बच्चों ने अपनी नाराज की जाहिर करने का जो तरीका निकाला है शायद मुख्यमंत्री कमलनाथ तक उनकी बात पहुच जाए बच्चों ने 26 जनवरी के कारिक्रम में एक ऐसा गीत गाया जिसे सुनकर अभी तक की सभी सरकारें शर्म से पानी पानी हो जाएंगी लीजिये कमलनाथ जी इस गीत में बच्चों ने आपके सरकारी तंत्र की बखिया उधिर कर रखती है सुना थैज़े पंचे ना सुना थैज भाद में एक रखरी तक की रोडब वने वाद हो हमें नादान बालिकाए हाँ मारी पाद साला की रोडब वने वाद हो एस पी ना सुने का लग कर ना सुनाए ये गाना गा रहे बच्चे सीधी जिले के शाष्किया हाई स्कूल चोरगडी मैटोला के हैं जो गरतंत विवस के अफसर पर आईजित कारिक्रम में सरकार की पोल खोलते हुए गीद का रही हैं इसकूल जाने के लिए 20 सालों से सड़कों के लिए ये बच्चे तरस रहे हैं सरकार और सरकारी तंतर की उदासीनता के करण इसकूल पहुचने के लिए खेतों से गुजरना पड़ता है और 500 मीटर की सड़क के मांग इसकूल के बच्चे 20 साल से छेतर के पूरवे विधायक और मंत्री अजय सिंग राहुल अरजुन सिंग से लेकर कलेक्टर तक कर चुके हैं फिर भी जब सड़क नहीं बन पाई तो इन बच्चों ने गरतंत्र दिवस के अफसर पर सड़क बनवाने को लेकर गीट गाया जिसमें बच्चों ने कलेक्टर स्पी सभी से रोट की व्यथा को सुनाया और आम जंता से भी अपील की कि अब आप गाउं वाले ही मिलकर हमारे स्कूल की सड़क बनवा दो गौर करने वाली बात ये है कि सीधी जिले के चुरहट विधान सवा छेतर का ये गाउं जहां से प्रदेश को पूर्व मुख्र मंतरी अर्जुन सिंग मिले थे और वर्तमान में इसी जिले से कमलेश्वर पटिल क्याबिनेट मंतरी हैं देखना होगा कि इस गीत को सुनने के बार सत्ता के मद में चूर इन मेताओं के कानों पर जूरेंटी है या नहीं हम लोगों को इसकोल आने बहुत दिक्कत होती है सडगना होने के मद दो झाल जब ख滅 को वह से और जाला दिक्कत होती है बर्षाथ में आर 21 मीटर हम लोगों इसकोल आना वहां पे रास्ता नहीं है और क Actually असे वो कराना पड़ता है और यहां पर जो चात्रों की मूल भूत असकता हैं तो कुछ तक दिखती हैं लेकिन जो बेसिक यहां की प्रॉलम है वो है यहां पर करीब 200 मीटर की सड़क है जो कच्ची है और बच्चे जो हैं इनको गुजरना पड़ता है खितों से खलीहानों से आना पड़ता है और यह दुर्भाग की बात यह है कि यहां वीज काल के लिए जिलाधि Grandpa कर जो भी मेहां के मंतरी रहें हैं हर तरह के अस्तर पर प्रूरा प्यास किया जा चुका है लेकिन दुर्भाग ही है कि हमारी सरकारी तन जिस डेश के में इस तरह की विश्था आज भी नहीं है कि एक बार में सुन लिया जाता हो और आज भी शड़क की लड़ाई के लिए लड़ रहा ही है श्कूर। परिवार का पालन पोशन करने के मजदूरी में मजदूर ये कदम उठा रहे हैं प्रशाशने का अधिकारी अवैद उत्खनन रोकने का फिर्फ आश्वाशन देते रहते हैं जिसको देखते हुए भारती मजदूर संग ने कॉंग्रेस सरकार के विरोध में धरना दिया और को कोईला परिवाहन को रोक दिया भारती मजदूर संग ने बताया कि कॉंग्रेस के कुछ रसूपदार नेताओं का काम चल रहा है इसी कारण प्रशाशनिक अधिकारी शांत रहते हैं प्रशाशन पूरी तरह से कोला चोरी को रोकने में नाकाम है बीमस द्वारत दिये गए सुझाओं को नजन दाज किया जा रहा है कोला माफिया बेचारे गरीम मजदूरों को मौत के मुँँ में धकेलने का प्रयास कर रहे हैं पुराने कई उदाहरण है जहां पर ऐसे दौरे पर आते हैं नए भवनों का लोकारपन करते हैं शिक्षब विभाग के जिमेदार अधिकारियों द्वारा अच्छी सुख में विवस्थापा कर खुशी खुशी वापत भुपाल लोटाते हैं इस दौरान बे भूल जाते हैं कि जिन कारियों के लिए कमलना सरकार न लाइन में खड़े रहते हैं मगर मंतरी जी को समस्याय सुनने की फूर्सत थी कहां मिलती ही नहीं है पिछले एक बार फिर विश्व विध्याले की पढ़ाई विवस्था और प्रशाशनी कार्य विवस्था ठप पड़ गई हैं मेटिंग तो हमारी कल भी हुई थी लेकिन कल भी हम लोगों ने हैं और यह कर दिया जाए तो हमारा हम लोगों को कहना है कि मत प्रदेश परिसर अडेश आया रही है इस सम्मंद में विस्विद्याला प्रशासन के पास कोई जवाब नहीं है, ना ही विस्विद्याला प्रशासन ने कोई जवाब दिया। अभी महासभा बुलाई जाएगी, महासभा का जो निर्णय होगा वही मानने होगा, यह किसी एक व्यक्ति एक पताधिकारी का नहीं है। यहां कई कई दिनों तक पच्चों के पढ़ाई विवस्था भी बंद रहती है। हरताल की कारव पठन पठन जो है बहुत ही प्रभावित हुआ है। क्लासिस लगबग लगबग सभी सस्पेंट चल रही हैं। और जो फैकल्टीज हैं, जैसा कि आप लुग जानते हैं कि यहां पे मैक्जिम पे फैकल्टीज जो हैं, गेस्ट फैकल्टी हैं। तो वो भी उसका फाइदा उठाते हुए, खली यहां पे आके अटेनेंस लगा के विचरन कर रहे हैं। क्लासिस के और कोई ध्यान नहीं दे रहा है। आतिती विद्वान जिनकी संख्या विश्व विध्धाले में सबसे ज्यादा है, जिनका हरताल में भी योगदान नहीं है, बेभी मौका उठाकर कक्षाओं में बढ़ाने नहीं जाते हैं। प्रशाशन के द्वारा अश्टा कोई कठोर कारवाई नहीं किये जाने के करण अतिती विद्वानों के भी होंसले बुलंद हो गए हैं। और विश्व विध्धाले की कुलपती फ्यूश रंजन अगरवाल मीटिंग करने के लावाद समस्याओं का कोई निसकर्श नहीं निकाल पा रहे हैं। और हर बात पर राज सरकार के फैसले का इंतजार कर रहे हैं। इनकी एक मांग जो चल रही है वो सात्में वितनायों के एरियर के सम्मझ भुक्तान की है। एक पर्टिकुलर अवधी के लिए। तो ये फाइनिशिल डिसीजन, एडिस्टिटिव डिसीजन राज सरकार को समीवे शुद्धाले के लिए एक साथ लेना है। तो हम लोगाना है कि अगर उनका कॉई आदेश आएगा तो उसके लखालए विप्तान किया जाएगा। राजस्टरकार के कुछ जानकारी चाहे हążए आदेशिए जों भीजा है। और उनकी आदेश आने के बादो की लगातिन और ़ोबत कराए। बंदी की मौत का वास्तविक कारण पता लगाने के लिए मजिस्ट्रिल जांच के आदेश दिये गए हैं ग्राम इत्मा निवासी नरुत्तम ड्रावत के इसलाव इसी महा करहिया ठाने में किशोरी को बहला फुसला कर ले जाने पर मामला दश किया गया था किशोरी के बरामद होने के बाद पुलिस ने इस मामले में दुश कर्म वापास को एक्ट के साथ धमकाने की धारा का इजाफा किया पुलिस का दवाब बढ़ने पर नरुत्तम कमपू थाने में हाजिर हो गया गिरफ्तारी के समय नरुत्तम नावालिक था इसलिए उसे कुछ समय बाल जेल में रखा गया इसके बाद इसी महा बंदी की आयू 18 वर्ष पूर होने पर 23 जनवरी की शाम तीन बजे नयाएक हिरासत में सेंट्रल जेल में शिफ्ट किया गया नरुत्तम की जेल में एंट्री होने के बाद से उसे बेरेक नमबर 9 में रखा गया था जेल में पहुचने के बाद नरुत्तम काफी तराव में था शाम साथ बजे बंदियों को लॉक अप में बंद किया जा रहा था लोक अप के बाद बंदियों की गिंती होनी थी इसी बीच पुराने अस्पताल वाड के पीछे शिव मंदिर के पीपल के पेड़े पर जमीन से 25 फीट की उचाई पर बंदी को फासी पर लटके होने में हरकम पमज गया जेल अधिक्षक मनोज साहु सहित अन्य अधिकारी जेल में पहुँच गए जेल अधिक्षक ने सबसे पहले लिखित आविदन पेज कर बंदी नरुस्तम के आत्मा स्त्या करने की सूचना जिलावा सत्र नियाधिश को भीजी और नियाएक अधिकारियों की साथ तहसिलदार क को भी परताल के लिए बुलाया उसके बाद मुख्य प्रहरी ओम्प्रकाश सुमन प्रहरी प्रेम नारायन गोयल वा मनोज त्यागी को ततकाल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया चिंद्वाडा के परासिया में जिलासी मचों ने सामुदाइक अस्पतालों का अकस्प मे पर भी डॉक्ट्रों के उपर कड़ी कारवाई के निर्देश दिये गया डॉक्ट्रों को समझाईश देते हुए कहा कि मरीजों के हितैशी बने और मरीजों के प्रती अपनी इच्छा शक्ती बनाए रखें वो बहुत सिरियस मैटर है मैंने स्वई वहां पर जाकर देखाया है और यह एसी घटना मतलब जो वहां का जो स्टाफ है वो स्वई जिम्म्यदार इसके लिए कि वहां पर सेवाय नहीं देना चाहता है वो रहना नहीं चाहते हैं कठोर एक्षन हम लेंगे इसके लिए सिवाए समाप्त करने की वी कारवाई आगे को कर सकते हैं नहीं दे रही है और सरपंच पर आरोप लगा रही है कॉंगरेस को भे है कि आने वाले चुनाव में उसकी पोल खुल जाएगे गौर्टलव मनिश यादव भाजपानी छेतर से सरपंच है और इस छेतर से कॉंग्रेस को कभी जीत नहीं मिली है। इसी वजह से इस छेतर के भाजपा सरपंच के ऊपर आरोप लगाया जा रहा है। पंचो का आरोप है कि प्रशाशने का धिकारी भी जाच निस्पक्ष तरीके से नहीं कर रहे हैं। जिसके चलते हम सभी पंचो ने भी इस्तिफा दे दिया है। और पूर्व में ग्राम पंचाद भाजी पानी के एक माफिया के द्वारा जो की रेत माफिया है उसके द्वारा कांग्रेस के लोगों के साथ मिलकर के यहां के विधायक स्थानी सोहनलाल बालमिक के साथ मिलकर के ग्राम पंचाद भाजी पानी की जाच कराए गई। सुकी पूरा जुटा रिपोर्ट तयार कर जिलसीयों को अगत कराया गया और जिलसीयों के माजदम से गराम पंचाइद भाजी पानी को साड़े ग्यारा लाग रुपे के रिकवर किया गया है लेकिन वो जाच पूरे कांग्रेस के लोगों के द्वारा फ़र्जी तर्केस की जिसकी पुनहा जाच कराने के लिए हम सत्रह एक दोजार बीस को जिला का लेक्टर महोदे के सामने गाओं की कम से कम डेड़ सो महिला है और रिवाओं के साथ उपस्तित हुए थे और ग्यापन के माजदम से उनको अगत कराया था कि ग्राम पंचाइद भाजी पानी के उप अनना चाहता हूं की लोगत अंदर में यह जो आपके दोरह वेवस्ता दी जारही यह गलत है क्लेक्टर महोदे का दाहिए तो वह होता है कि एदि किसी की समस्य आई तो ततकाल जाकर कि वो देखें लेकिन कांग्रेस के नकुलनाथ के कमलनात अर अपने सोहनवाल में के दव लगाए गई उनकी पूरी जाच हो जाए हमारे भाजी पानी के जो सरपन्ज मनीश यादर जी हैं उनके उपर कांग्रेस द्वारा गंबिर आरोप लगा गए हैं और उनकी कोई जाच नहीं हो रही है और हम बहुत से लोग कलेक्टर गए थे जिनकी शिकायत हमने किया था लेक के इंदर सरकार की गलत आर्थिक नेतियों के कारण देश आर्थिक संकट के दौर से गुजर रहा है ऐसे में देश में बढ़ती बेरोजगारी के विरोध में युवा कॉंग्रेस के प्रधान मंतरी नरेन मोदी का पुतला देहन करने का कारिकरम कर रहे थे कोई अपरिये घड़ना नहों हो इसके लिए पुलिस बल की भी तैनाती की गई थी इस प्रदशन में छीना जप्टी के दौरान पुतला गिर गया युवा कॉंग्रेसी प्रधान मंतरी का पुतला जलाने पर अड़े हुए थे पुलिस ने पुतला चीनने का प्रयास किया चीना जप्टी में कॉंग्रेसियों ने पुतले में आग लगा दी आग की लप्टो से जुलसा पुतला आकाश की तरफ किरा जिससे उसका चेहरा जुलस किया बाल जल गए आकाश का कहना था है कि आग की तपिश से चेहरे पर ज चतिक्रस्त होने के बाद से ही मंदिर में नए रंग मंचों की वाडवासी लंबे समय से मांग कर रहे थे वहीं आंगनबाडी की भी लंबे समय से वाडवासियों द्वारा मांग की जा रहे थी जिसके चलते विधायक ने काली मंदिर में रंग पंच का भूमी बुजन किया औ यंगीत टी सों लहरियों से सांस्क्रित एक टाने बाने तक किंगुणों द्यहभियों यू u सफ़े नुठवात्यो के कड़त है जोपडी से महनों म्यों से एमें लो चाट उते कि तक मैं व्यापार से उध्यों उते से लिखलॅ करें लुद्ली वह sick Phnezu आप देख रहे हैं दखल न्यूल